बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Pakistan studies class. और Pakistan studies के अंदर आज जो हमारा टॉपिक है वो है Mountain Ranges Of Pakistan. यानी आज हम देखने लगे हैं कि पाकिस्तान के जो पहाड़ी सिलसिले हैं वो कौन-कौन से हैं। थोड़ा सा जो है वो टिपिकल किस्म का लेक्चर है, तो आपने इसको समझने की कोशिश करनी है। थोड़ा सा क्रिटिकल इसके अंदर कुछ चीज़ें आएंगी तो आपने जो है साथ साथ इसको समझते जाना है और नोट करते जाना है अपने पास। तो सबसे पहले अगर हम देखें पाकिस्तान के अंदर जो है वो कौन-कौन से हमारे पास पहाड़ी सिलसिले आते हैं, तो बेसिकली दो तरह के पहाड़ी सिलसिले पाकिस्तान में हमारे पास आते हैं, ठीक है जी। सबसे पहले जो है हमारे पास नॉर्दर्न माउंटेन्स आते हैं, यानी कि शुमाली पहाड़ी इलाके आते हैं। दूसरे नंबर पे हमारे पास है north western and western mountains, ठीक है जी, यानी कि शुमाल मगरबी और मगरबी पहाड़ी सिलसिले। अब ये जो हैं शुमाली पहाड़ी सिलसिले यानी कि नॉर्दर्न माउंटेन्स जो हैं, ये जो एरिया आपको नज़र आ रहा है, इस एरिया के अंदर जो माउंटेन्स आते हैं इसको हम कहते हैं जी शुमाली पहाड़ी सिलसिले। और ये जो साथ में है शुमाल मगरबी और मगरबी पहाड़ी सिलसिले, एक तो ये शुमाल मगरिब के अंदर है यानी कि नॉर्थ वेस्ट के अंदर है, ये है हमारे पास नॉर्थ, ये है हमारे पास वेस्ट, ठीक है। अब इस नॉर्थ वेस्ट के अंदर ये जो आपको कर्व नज़र आ रही है, एक तो ये इस कर्व के अंदर आते हैं, दूसरा ये वेस्ट के अंदर भी आते हैं। ये जो वेस्ट हमारे पास आ रहा है इस जगह पे पाकिस्तान का ये जो एरिया है, यहाँ पे भी ये mountain रेंजेस आते हैं, ठीक है जी। तो उसमें अगर हमारे पास सबसे पहले नंबर पे दोबारा से वापस आए यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या है, शुमाली पहाड़ी सिलसिले। अब यानी नॉर्दर्न माउंटेन्स जो है आगे इसकी मज़ीद जो है वो डिवीजन है, दो हिस्सों में इसको तकसीम कर दिया गया नॉर्दर्न माउंटेन्स को। इनमें क्या है जी, एक तो हिमालय के पहाड़ हैं, दूसरा जो है वो कराकरम के पहाड़ हैं या पहाड़ी सिलसिले हमारे पास हैं। अब अगर हम बात करें मज़ीद डिवीजन की, तो ये जो हिमालय के पहाड़ हैं इसको मज़ीद जो है आगे तीन हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है हिमालय के पहाड़ों को। उसमें पहले नंबर पे हमारे पास आते हैं शिवालिक के माउंटेन्स, दूसरे पे आते हैं पीर पंजाल के, और तीसरे पे हमारे पास आते हैं हिमालय कबीर के माउंटेन्स आते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें इनकी क्वालिटीज़ की, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की, तो ये जो शिवालिक के माउंटेन्स हैं ये 600 से 1200 किलोमीटर इनकी हमारे पास हाइट आती है, ठीक है जी। यानी अगर आप यहाँ पे देखें तो हम ये कह सकते हैं कि जो शिवालिक के माउंटेन्स हैं ये यहाँ से स्टार्ट होते हैं। ये जो एरिया है ये शिवालिक के माउंटेन्स का है, ठीक है। इसके अंदर कौन-कौन से इलाके हैं, रावलपिंडी है, हज़ारा है और अटक के एरियाज शामिल हैं, और ये 600 से 1200 मीटर इसकी हाइट है। इसी से ऊपर जो दूसरा सिलसिला हमारे पास आएगा सेकंड नंबर पे, तो वो सेकंड आएगा पीर पंजाल का। अब ये जो पीर पंजाल का पहाड़ी सिलसिला यहाँ पे हमारे पास आ रहा है, इसकी जो हाइट हमारे पास आ रही है वो आ रही है 1800 से लेके तकरीबन कोई 4600 मीटर तक, ठीक है जी। और नंबर थर्ड पे इसी के ऊपर जो हमारे पास पहाड़ी सिलसिला यहाँ पे आएगा वो नंबर थर्ड पे होगा टॉप हिमालय का, जो कि 6000 जिसकी जो है वो एवरेज हाइट है, और यहाँ से ये स्टार्ट होगा। और इसकी जो इस सिलसिले की बुलंद तरीन चोटी है उसको हम कहते हैं नांगा पर्वत।
और ये जो नांगा पर्वत है इसकी हाइट है 8126 मीटर। ये नांगा पर्वत की इसकी जो है ना शुमाली पहाड़ी सिलसिले की सबसे बुलंद तरीन चोटी है। तो हमारे पास ये तीन तरह की जो है ना पहाड़ी सिलसिले आगे, सबसे पहले शवालक का आया, उसके बाद पीर पंजाल का आया और उसके बाद यहाँ पे ये ऊपर जो है वो हिमालय कबीर का सिलसिला आ गया। साथ में यहाँ लद्दाख का सिलसिला है जो कश्मीर के अंदर है, जो इंडिया के साथ जो है वो टच होता है। तो अब अगर हम बात करें शुमाल मगरबी और मगरबी पहाड़ी सिलसिले की, तो शुमाल मगरबी सॉरी पहले कराकरम देखते हैं। कराकरम के पहाड़ी सिलसिला जो हमारे पास आता है इसकी जो बुलंद तरीन चोटी है वो केटू है, सबसे पहली बात, ठीक है। और केटू हम जानते हैं दुनिया की दूसरी जो है वो बुलंद तरीन चोटी है माउंट एवरेस्ट के बाद, ठीक है। और इसकी जो बुलंदी है वो है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर केटू की बुलंदी है हमारे पास, और ये करा, कराकरम के अंदर आता है। इसी के अंदर हमारे पास दो पासेज आते हैं। ये जो कराकरम का पहाड़ी सिलसिला है, एक है जी खैबर खंजराब पास और दूसरा जो है वो कराकरम पास ही है। अब ये जो खुंजराब पास है इसी को खुंजराब टॉप भी कहते हैं, और ये जो है पाकिस्तान को चाइना से जो है वो मिलाता है, यानी पाकिस्तान और चाइना के बीच का ये अगर आप यहाँ मैप के अंदर देखें तो यहाँ पे जो है ये इस जगह पे लाई करेगा, तो ये पाकिस्तान, ये चाइना है और ये पाकिस्तान है, तो यहाँ से ये इसको रोड के थ्रू जो है वो मिलाएगा, ठीक है जी। अब आते हैं शुमाल मगरबी और मगरबी पहाड़ी सिलसिले के ऊपर। तो शुमाल मगरबी पहाड़ी सिलसिले के अंदर मगरबी के अंदर हमारे पास सबसे पहले हिंदू कुश के माउंटेन्स, ठीक है। ये जो चित्राल का इलाका है जो इस जगह पे आएगा तो ये हमारे पास जो है कोई हिंदू कुश आ जाएगा सबसे पहले नंबर पे। उसके बाद अगर हम देखें दूसरे नंबर पे कोई सफ़ेद है जिसकी एवरेज हाइट पैंतीस सौ है, ये कोई सफ़ेद जो है इसके बाद इसके साथ नीचे आ जाएगा और पैंतीस सौ इसकी हाइट है। और नंबर थर्ड पे हमारे पास वज़ीरिस्तान के पहाड़ आते हैं जो पंद्रह सौ से तीन हज़ार जो है मीटर इनकी हाइट बनती है, एवरेज हाइट बनती है। और ये इसके नीचे यानी कोई सफ़ेद के यहाँ ये जो इलाके हैं यहाँ पे आ जाएगा मीरान शाह और वाना का जो इलाका है ये इस एरिया में आएगा, और यानी कि पंद्रह सौ से तीन हज़ार इसकी एवरेज हाइट बनती है। इसी के जो नीचे सिलसिला आएगा वो कोह सुलेमान है जो तकरीबन कोई चार सौ किलोमीटर के ऊपर जो है वो फैला हुआ है इस इलाके में, और ये इसकी बुलंद तरीन चोटी जो है वो तख्त सुलेमान मानी जाती है, ठीक है जी। और उसके बाद लास्ट पे हमारे पास कोई कीरतर है जो इसी से नीचे है और ये बलूचिस्तान के अंदर की साइड पे करके जो है वो फैला हुआ है, और ये हमारे पास यहाँ पे पांचवा पहाड़ी सिलसिला आता है। तो ये हमारे पास पांच जो है वो मगरबी पहाड़ी सिलसिले आगे, सबसे नीचे कोई कीरतर है, उसके ऊपर कोई सफ़ेद है, उसके बाद कोई वज़ीरिस्तान के पहाड़ है, उसके बाद कोई सफ़ेद है और साथ में हिंदू कुश के माउंटेन्स हैं हमारे पास। तो ये पाकिस्तान का जो है कुछ पहाड़ी सिलसिला है। अब एक नज़र में इसको दोबारा से देखते हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए तो पाकिस्तान के अंदर जो mountain रेंजेस हैं वो दो तरह की हैं, एक नॉर्थन Mountain Ranges है, दूसरी नॉर्थ वेस्टर्न एंड वेस्टर्न है। नॉर्थन Mountain Ranges के अंदर मजीद दो तरह की डिवीजन है, एक है कोई हिमालय का सिलसिला, दूसरा है कोई कराकरम का।
अब ये जो हिमालयन माउंटेन्स हैं इनको मज़ीद तीन हिस्सों में तकसीम कर दिया गया, शिवालिक, पीर पंजाल और हिमालय कबीर। और ये यानी कि रावलपिंडी से स्टार्ट होके जो है वो गिलगित बल्तिस्तान और टॉप तक जो है वो जाते हैं। उसके बाद हमारे पास शुमाल मगरबी और मगरबी पहाड़ी सिलसिला, उसमें हिंदू कुश के माउंटेन्स आ गए, कोई सफ़ेद आ गया दूसरे नंबर पे, वज़ीरिस्तान आ गया तीसरे पे, चौथे पे कोई सुलेमान और कोई कीरतर आ गया। और इस तरह से इनकी ये कुछ तरतीब पाकिस्तान के नक्शे के अंदर जो है इस तरह से बनती है। और ये जो शुमाली पहाड़ी सिलसिले हैं उसकी तरतीब इस तरह से बनती है, शिवालिक, पीर पंजाल और हिमालय कबीर। तो ये हमारे जो है वो पहाड़ी सिलसिले थे।